नमस्कार, आप देख रहे हैं Rangilo Jhunjhunu. एक शर्मसार कर देने वाली खबर मिल रही है। सीकर जिले के ग्रामीण इलाके की एक विवाहित महिला ने जयपुर में स्थित एक मंदिर के पुजारी के खिलाफ मामला दर्ज करवाया है। तेईस वर्षीय विवाहित महिला की चार साल पहले शादी हुई थी। उसके बाद वह पति और पिता के साथ में जयपुर में स्थित भैरूजी के मंदिर में जात देने गई थी। महिला की रिपोर्ट के अनुसार पुजारी ने हवन के बहाने इन सभी लोगों को रात को मंदिर में ही रोक लिया। इसके बाद पुजारी ने महिला के पति और पिता को एक चौराहे का काम बताकर भेज दिया। फिर पीछे से अकेली रही पीड़िता को देर रात नशीला पदार्थ खिलाकर उसके साथ दुष्कर्म किया। होश में आने पर उसने पीड़िता को बदनामी का डर दिखाकर चुप करवा दिया। और इतना ही नहीं, यह पुजारी ही इन तीनों लोगों को उनके घर तक छोड़ने के लिए भी आया। जब घर पहुंचकर महिला ने अपने पति को यह बात बताई उस तो पुजारी वहां से भाग गया। चार दिन तक वह जयपुर में पहाड़ियों में छिपा रहा। कड़ी मशक्कत के बाद जयपुर और सीकर की पुलिस ने पुजारी को गिरफ्तार किया है। अब सबसे बड़ा सवाल ये कि क्या जिन लोगों पर सबसे ज़्यादा भरोसा किया जाता है वो अब भरोसा करने के लायक नहीं है?